भाई भाशनों के शेर हैं और नतीजों में ठेर हैं अच्छे दिन जाने कहां गए अच्छे दिन वाला जो वाक के हमारे गले में लटका है इसके सच्चा ही मैं आपको बता को यह मुझे मोदी जी ने बताई भी कहा निया पर हमारे पैसी चिपक गई कि जो चिल्ला था वो पूछता आपको अच्छे दिन कब आएगी यह हमारे गले में लटकी वेड़ी है महिला सुरक्षा सुबे टीवी चानू करो और पहली ख़बर आती है कि आज दिल्ली में एक बेटी में बातार हुआ बहुत हुआ नारी परवार कब जागे की भाजबा सरकार तीन लाग सैंतिस हचार नौसो पाइस यह आकड़ा है एक बरस में महिलाओं के साथ हुए अपरात हो यह गुस्सा है दिल्ली के नंगलोई में धाई साल की बच्ची से रेप के खिला दो बच्चियों के साथ गैंग रेप होता है उरा देश दहल जाता है और मैं तो देख रहा हूँ पाकिस्तान हिंदुस्तान के जवानों के सरकाट रहा है अइसा दुर्देव कभी देखा नहीं और इसके लिए मैं पूरी तरह केंद्र सरकार को जिम्मेबार मानता हूँ अक्टूबर 2016 जवान मंदीब सिंग का शव शक्त विशक्त कर दिया गया नवंबर 2016 में तीन जवानों का शव शक्त विशक्त किया गया और पाँच महीने बाद क्रिश्णा सेक्टर में दो जवानों के शव के साथ किलवार किया गया आँख दिखा करके भी दुनिया के समन नहीं बनते हैं इसलिए हमारा रास्ता है आँख मिला करके दुनिया में भारत का समाना है जिस आधार कार के नाम पर पूरे हिंदुस्तान में कॉंग्रेस के लोग नाच रहे थे और नजाने देश के लोगों को क्या कोई बड़े जड़ी बुट्टी दे दी है जिसे पहले बताते थे निराधार अब उसी को बताते हैं जीवन का आधार आज की तारिक में एक साधान साधार कार्ड लोगों के ससक्ति गान का प्रतिक बना है अधर्श ग्राम योजना हर साउंसर 16 तक अपने इलाके में एक गाउं को आधर्श गाउं बना है अब खुदी जानिये मोदी जी के गोद लिये जयापूर गाउं की सच्चाई जो होना चाहिए मैं सड़क पहले दुरूस्त होना चाहिए वो तो हुगा नहीं बिजली आती है तो आठ गंटा से छेवे गंटा रती है रुजगार कहेते मोदी जी मिले का तो बच्चे पड़बढ़के बैठे हैं मिला नहीं रुजगार का भारती जनता पार्टी का और गुजरात का रविया प्रारम से ही बहुत साप है जी एस्टी कभी सफल नहीं हो सकता सद्धा से पहले जी एस्टी हानी सद्धा पाकर जी एस्टी तरक्की की निशानी तिगड़म की जै हो रोजगार की समस्य जादे तर नव्यूगों ने इस बारे में अपनी वेदना प्रकट की हमसे की खाली हैं लेकिन वो कुछ कर नहीं पा रहे है किसानों की लाचारी करने पढ़ रही है कि सरकार की नीत्या ही उसके लिए जहर पढ़ गई आपके राजकाज में हर रोज देश के 35 के सान आत्म हत्या करने पर मजबूर हैं ना फसल के ताम हैं ना सरकारी खरीद बातों की तिकडम नहीं नयाय और अधिकार चाहिए यह सब अकेले खरीफ 2016 में ही प्राइविट बीमा कंपनियों को 10,000 करोड का मुनाफ़ा दे डाला किसानों से 2% लिया जाता बाकि 8% केंदर और राजसरकार बरती है लेकिन जाता तो हमारा ही धन है यह सरकारे मिल करके बीमा कंपनियों को लाब पहुचाती कोई नीजी बीमा छेतर में यह बीमा कंपनिया बीमा करती है नियूनतम समर्थन मूल्य प्राइज भोडिया प्रधान मंत्री बनने के लिए मोदी ने किसानों को 50% समर्थन मुल्य पढ़ाने का जिक्र कर दिया वो अभी पूरा नहीं हुआ गुलावी करंती जो पशु काटे जाते है उनका जो मतन होता है उसका रंग गुलावी होता है और पिंक रिवालुशन का उनका मतनब है हिंदुस्तान सबसे ज़्यादा मतन एक्सपोर्ट करे यह है देश के वानिक्ज मंत्राले की वेबसाइट इस वेबसाइट पर भैस के मीट के निर्यात का आकड़ा देखी जिन नरेंद्र मोदी ने चनाव में पिंक रिवल्यूशन यानि भैस के मीट के निर्यात का मुद्दा उच्छाला था उनके कारिकाल में भैस के मीट के निर्यात का कारोबार खूब फला पूला है विश्वभर में लोगों से कहना चाहता हूँ कम मेक इन इंडिया खुद प्रधान मंतरी अपने हाथों से मेड इन चाइना वाल अमाल बाटने वाले अपने संसदियक शेत्र में शारिरीक तोर पर अक्षम लोगों को ट्राइसाइकल, हेरिंग मशीन और फील्चेयर बाटनेंगे और इस आयोजन के लिए चाइना से ट्राइसाइकल मंगाए गए इससे ज्यादा हद क्या हो सकती है कि मेक इन इंडिया वाले मेड इन चाइना का माल बाटेंगे स्किल इंडिया देश को विकांस के लिए और आगे बलाना है, तो स्किल डेवलप्रेंट यह हमारा मिश्ण है कॉंग्रिस का काम अपना नाम तीन सालों से यूपिये की परियोजना है मंगलियान से लेकर पावर प्रिड, गैस पाइपलाइन, माता वैश्णु देवी रेल परियोजना और एशिया की सबसे बड़ी सुरंग का फीता तो काट रहे हैं मोदी साब और कॉंग्रेस ने कुछ नहीं किया का ज्यान बाट रहे हैं जूर लुटेरों के पैसे विदेशी बैंकों में जमा है ना तो भी इंदुस्तान के एक-एक गिरीब आदमी को उसक्त में 15-20 लाग रुके इंभी में चाहिए देखे ए जुमला है ए भातन देने का एक तरीका है जुमला है पैकेज चाहे बिहार का हो या जम्मू कश्मीर का मैं आज बिहार के पैकेज की गोशना यहीं से करना चाहता है करो पचास हजार करू की जादा करो साथ हजार करू की जादा करो नंबे हजार करू की जादा करो मेरे भाईयों बहनों कान पराबट ठीक रखके सुन लीजिए दिल्ली सरकार सवा लाग करोड रुपिय का पैकेज देगी जम्मू कश्मीर के लिए असी हजार करोड रुपिया का पैकेज देने का गोशित किया वोट बटोरने वाले इस तिकडमी पैकेज की सच्चाई क्या है आईए बतातें आज तक एक फूटी कॉड़ी नहीं दी ना बिहार को और ना ही जम्मू कश्मीर को ये खुलासा हुआ है आटियाई से अलिम्पिक में मैडल सत्ता से पहले तो उलम्पिक की तैयारियों को लेकर बड़ बोली बातें पर सत्ता में आते ही छूटे पड़ गए सारे वादे रियो उलम्पिक का अगाज पाच अगस्त को हुआ था लेकिन ग्यारा तारीख तक भारत की जोली मेडल से महरूम है नमामी गंगे कहते तो थे कि बीस हजार करोड के पैकेट से गंगा मईया साफ होगी पर हुआ कुछ नहीं इसलिए सुप्रीम कोट ने भटकार लगाई कि इस रफ्तार से सौ साल में भी गंगा माई की सफाई नहीं हो पाईगी हाँ सागंध की भी जूठी तिगड़म सभी को घर बहुत खूब भाजपा सरकार गरीबों से वादा दो करोड मकाम का और तीन साल में बनाए बस एक लाग इस रफ्तार से तो दो करोड बनाने में बस छेसो साल लग जाएंगे अब तक 76,000 गामों में अप्तिकल फाइबर नेटवर्क लांस माईल कनेक्टिविटी के साथ पुदा हो गया पर ये है दूर संचार मंत्राले की अपनी रिपोर्ट जो बताती है कि तीन साल में जोडने तो थे 2,20,000 गाम और जोड़ पाए बस 16,000 गाम इस गति से तो काम दो हजार साथ में तो पूरा होई जाएगा पेट्रोल डीजल के बेलगाम दाम जिस पकार से पेट्रोल के दाम बढ़ा दिये ये दिल्ली सरकार की सासन चलाने की नाकाम याई का जीता जाकता सबूत है अब देखी ना वैसे कच्छे तेल के भाव 55 प्रतिशत गिर गए फिर भी पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ा कर भाजपा सरकार 2,33,000 करोड जनता की जेब से लूट रही है ये जो रेट बढ़ाए हैं बहुत जादे बढ़े हुए हैं तो इससे तो आम आदमी का बजट भी गड़ जाएगा भी दाल के भाव आसमान जरूर छू रहे हैं मोदी जी आपके राज में 70 रुपे नहीं 230 रुपे किलो भी की है दाल अब जरह ये बता दीजिए कि किन बड़े जमा खोरों की दाल गलाई है आपने गिरता रुपया एक डॉलर कभी 65 रुपिया कभी 64 रुपिया आप गल्पना कर सकते हैं क्या होता होगा देश का तो आज डॉलर का रेट क्या है मोदी जी पहले तो भाजबपा ने विजय मालिया को सांसर बनवाया गोदी सरकार के दौर में नौहजार गोड़ों की चपत देश को लगा कर मालिया देश छोड़ देते हैं और कोई कानूर कोई अजंसी उन्हें रोक नहीं पाते इस कानूर आने के बाद निरने की प्रक्रिया सुदरेगी लोग डरेंगे गलत कारणों से निरने करने बाद तीन साल हो गए भाजबपा सरकार को अब तक लोगपाल का कुछ पता नहीं मन्रेगा मन्रेगा आपकी विफलताओं का जीता जात्ता समारक है यह आंकड़े सरकार के ही हैं बोधी सरकार के और आंकड़े कह रहे हैं कि आठ साल के भीतर मन्रेगा कर्मियों के बीच गरीबी तकरीबन 20% घटी है यानि गरीबों मजदूरों के लिए मन्रेगा योजना सफल सावि सरकारी आंक्ड़ों में तो कॉंग्रेज की मन्रेगा का गुणगान गाते हैं और भाशनों में गरीब की रोजी का मज़ाक उळाते हैं दलितों का दमन जब वोट बटोर ने हूं तो दलितों का दर्द याद आता है और काम निकल गया तो दलितों को ही दर्द दिया जाता है BMW कार ने एक दलित को कुचल दिया सर मुझे ख्षमा करना वो BMW वाले कार को मालूम नहीं था कि वो दलित है जी लेकिर हम आग लगा देते जी सुना अपने देश के PM नरेंद्र मोधी को दलित अत्याचार की खबर पर हसी आती है पुरे विश्व को मिलियन सब मिलियन टीचर्स के आवशक्ता है हिंदुस्तान के पास नवज़वानों की फोज हैं क्यों न हम टीचर एक्सपोर्ट करें टीचर एक्सपोर्ट करने वाले माशय अपनी सरकार की असलियत तो जानी लीचिए सबसे बेहतरीन IIT, IIM और केंद्रिय उनिवर्स्टिस तक में 12,000 से अधिक पत्खाली पड़े हैं 2000 रुपय का ये फटा हुआ नोट किसी गरीब की जेब से नहीं निकला है ना ही किसे बैंक के बाहर भीड की कश्मकश में भटा है बल्कि ये नोट बरामत हुआ है पांदीपुरा में मारे गए खूखार आतंकी के पास से सच तो ये है के ने आतंकवाद रुका ना नकसलवाद साथ बड़े आतंकी हमले हुए और दो बड़े नकसली 42 सेनिक वीरगती को प्राप्थ हुए ना ये बताया कितना काला धन पकड़ा और ना कितने फरजी नोट जनता सचाई चाहती है तिकडम नहीं